ब्रज मंडल की जलाविशिक जात्रा की अनुमती नू जीला पशाचन की ओर से नहीं दी गई है पुलिस महान देशक के साथ हुई बैठक के बाद कमिशनरी की पुलिस ने सुरुष्चा प्लान तियार गया है जिसे रविवार शाम पाँच बज़े से लागू कर दिया गया पुलिस की ओर से तयार किये प्लान के हिसाब से मानेसर और साथ जोन में अलगलग पॉइंट पर दस पुलिस नाके लगाए गए है जहां से नू की ओर से जाने वाली हर व्यक्ति पर नजर रखी जाएगी पुलिस ने व्रजवान से लेकर आंसों गैस के गोले छोड़ने तक का अंतिजाम किया है कमिशनर रेट की पुलिस ने पहले ही साइबर सीटी के लोगों से अपील की कि वह नू की ओर से ना जाएं वहां की जिला प्रशाशन की ओर से जल्यारवी शेक जाता पर किसी भी तरह की अनुमती नहीं दी गई है पुलिस की ओर से किसी भी भारी विक्ति को नुमे परवेश ना देने का निन्ने लिया गया है सभी SP को निडिश दिया गया है कि वह अपने शेतर के थाना प्रभारी के साथ पुलिस नागों पर नज़र रखेंगे इसके साथ है ट्रैफिक की जिम्मेवारी DCP ट्रैफिक को दी गई है किसी भी शरारती तर्द के ओर से धार्मे की स्थालों को निशाना ना बनाया जाए इसके लिए शेहर के सब भी धार्मे की स्थालों पर पर पर्रयाप संख्या में पुलिस बलतेनात किया गया है हर थाना प्रभारी वे S.P. अपने शेतर के धार्मिक स्थलपन नज़े रखेंगे किसी भी स्थान पर मामला संधेनात्मक लगता है तो उसकी जानकारी वरिष्ट अधिकारियों के संग्यान में आनी चाहिए सावन के आकरी सोमवार को सर्व हिंदू समाज की ओर से निकलने वाली जलाविषग जातरा अब नूर नहीं जाएगी जिसके चलते लोगों को गुरुग्राम के प्राचीन बाबा परकाश पूरी मंदिर में जलाविषग करने के लिए कहा गया है यहाँ पर सुबह 10 बई से 11 बई तक का समय तेह किया गया वेस्ट जोन से पुलिस बल यहाँ पर तेनात की गई है बज गेड़ावे राजिंदरा पार्ग ठाने का पुलिस बल यहाँ पर मुझूत रहेगा मंदिर में आने जाने वालों पर भी नज़ा रखी जाएगी ऐसरी वीडियो के लिए वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्याबाद